Hello everyone, welcome back to my channel. आशा करती हूँ कि सब लोग ठीक ठाक होंगे। और आज मैं बना रही हूँ बची हुई सब्जी से थेपला। ये लौकी की सब्जी बनाई थी मैंने, रखी है थोड़ी, उससे लेफ्ट ओवर से अच्छी सी एक रेसिपी।
तो स्टार्ट करते हैं आज का ब्लॉग। ये मैंने लिया है एक मिक्सर जार, इसमें मैं डाल ये लौकी की सब्जी, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। फाइन सा पेस्ट बनाना है इसका, क्रंच नहीं रहना चाहिए इसमें बिल्कुल भी, ताकि आटा गूंथते वक्त दिक्कत ना हो। पेस्ट बना लिए। अब ये मैंने लिया है थोड़ा सा गेहूं का आटा, आप चाहे तो मल्टीग्रेन ले लें। और ये पेस्ट इसमें डाल देंगे। अब ये थोड़ी सी चटनी रखी हुई थी, वो भी इसमें डाल दूंगी मैं। हरे धनिया की चटनी है, हरी धनिया, हरा धनिया और मिर्ची लहसुन वगैरह की। और ये हरा धनिया डाला है खूब सारा मैंने, और एक चम्मच दही डाला है इसमें। ये है जीरा धनिया पाउडर एक चम्मच, जीरा, अजवाइन, हल्दी, ये हींग पाउडर है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा ऑयल ऑयल डाल रही हूँ मैं, रिफाइंड ऑयल लिया है ये, आप चाहें तो घी डाल लें अंदर। ये लिए हैं तिल मैंने, ये डाल दूँगी अंदर। और ये थोड़ी कसूरी मेथी है, फ्रेश मेथी नहीं थी मेरे पास, आप चाहे तो फ्रेश मेथी डाल लें। सबको मिक्स कर लेंगे और इसका आटा लगा लेंगे। मीडियम लगाना, ना ज़्यादा ढीला ना ज़्यादा टाइट, मीडियम सा आटा लगा लेंगे। इसमें मैंने लहसुन वगैरह प्याज वगैरह कुछ अलग से और नहीं डाला है, क्योंकि सब्जी में ये सब था इसलिए नहीं डाला है। ये आटा रेडी हो गया हमारा। थोड़ा सा घी लगा लेंगे इसके ऊपर, घी से चिकना कर लेंगे इसको आटे को अच्छे से, ताकि हाथ पे चिपके नहीं आटा। अब रख देंगे इसको साइड में। ये यहाँ पे इसके साथ खाने के लिए मैं बना रही हूँ मिक्स वेजिटेबल का सलाद। ये मैंने ककड़ी ली है यहाँ पे, एक प्याज लिया है, एक टमाटर लिया है। इनको बारीक बारीक कट कर लूँगी मैं और इनका बना देंगे सलाद। प्याज को भी बारीक बारीक कट कर रही हूँ मैं यहाँ पे, और टमाटर को भी ऐसे बारीक कट कर लूँगी। सबको एक साथ डालना है। इसको भी बारीक बारीक, टमाटर को भी बारीक बारीक कट कर लूँगी मैं यहाँ पे। बर्तन छोटा लग रहा था वो मुझे, तो मैंने ये बड़े बाउल में शिफ्ट कर लिया सबको मिक्स करके। अब इसमें मैं थोड़ा डाल रही हूँ हरा धनिया।
दही डालूँगी, पहले थोड़ा ही दही डालूँगी, फिर मिक्स करके फिर ज़रूरत पड़ने के हिसाब से और दही डालूँगी। ये मैंने लिया थोड़ा सा चाट मसाला, ये डाल रही हूँ यहाँ पे। ये थोड़ा काला नमक है, ये डाल रही हूँ। और ये थोड़ा भुना हुआ जीरा है, तवे पे मैंने इसे भून लिया था और इसका पाउडर बनाकर रखा हुआ है, तो वो थोड़ा सा डाला है मैंने इसमें, एक चम्मच के करीब। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही कम लगा मुझे तो मैंने और डाल लिया दही। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें तड़का करेंगे हम इसका। तो मैंने ये रखा है, इस इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो गया तो राई डाली और गैस बंद कर दिया है। और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी लाल मिर्च और तुरंत ही इसको लेके तड़का डाल देंगे, वरना मिर्ची जल जाएगी। डाल दिया है, अब इसको मिक्स कर लेंगे। ये हमारा ये मिक्स इनका प्याज वगैरह ककड़ी टमाटर का रायता तैयार है थेपले के साथ खाने के लिए। इस पे मैंने थोड़ा सा हरा धनिया और डाल दिया है ताकि दिखने में अच्छा लगे। अब बनाते हैं थेपले। गैस ऑन किया है, तवा रखा है मैंने। अब मैं थेपले बना लूँगी। मैं यहाँ पे ऑयल लगा रही हूँ, बाद में मैं घी लगाऊँगी। आप चाहे तो घी लगा लें, आप जो पसंद करते वो लगा लें। मैंने यहाँ पहले ऑयल लगा रही हूँ और बाद में बन जाने के बाद घी लगाऊँगी इसके ऊपर। बाकी भी थेपले सब इस तरीके से ही बना लूँगी मैं। सारे थेपले बन गए मेरे। अब इन पे लगा लूँगी मैं घी। लंच हो गया रेडी। अब यहाँ पे किचन की थोड़ी क्लीनिंग कर लेंगे। बर्तन इकट्ठे हो गए उसको क्लीन किया है मैंने। अब ये मैं कपड़े पे, किचन का जो कपड़ा अलग रखा है उसमें मैं साबुन लगा के इस तरीके से क्लीन करती हूँ केस। पहले पानी डाल के करती थी, कुचे से घुमा के पानी डाल के, लेकिन एक दो बार लीक हो गया पानी, तब से मैंने इस तरीके से करने लग गई। पहले गैस स्टोव साफ़ कर लिया है, अब मैं सिंक को भी साफ़ कर ली कर लूँगी। लिक्विड से क्लीन करती हूँ मैं तो। और सिंक का कूचा मैंने अलग रख रखा है और बर्तन का अलग रख रखा है। अब मैंने कपड़े को धो लिया, अब इसको क्लीन कर लूँगी।
ये क्लीन हो जाने के बाद खाना खाया जाएगा। उसके बाद मैं कुछ वीडियो का काम करूँगी, एडिटिंग का। उसके बाद मिलेंगे हम फिर शाम को। डिनर की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और डिनर में मैं बनाने वाली हूँ Biryani, Vegetable biryani बनाने वाली हूँ मैं, उसकी recipe शेयर करूँगी आपके साथ। अब हो गई है शाम, तो शाम के खाने की तैयारी। ये लिए मैंने बासमती राइस, इनको धोकर भिगो के रख लिया है। अब ये कुछ काटे हैं मैंने वेजिटेबल, गाजर, बीन्स हैं और फूलगोभी और प्याज, पनीर लिया है, मटर लिया है और ये कुछ खड़े मसाले हैं, करी पत्ता है, हरी मिर्ची है। अभी गैस ऑन करके पहले हम राइस बॉईल करने के लिए रखेंगे। इसमें मैंने डाल लिया है दालचीनी के टुकड़े, तेज़पत्ता और कुछ लौंग और काली मिर्ची हैं, ये इसमें डाल देंगे। पानी गर्म होने देंगे। पानी गर्म हो गया है। अब ये जो खड़े मसाले हैं इनको निकाल लेंगे। अब ये राइस सोक किए हुए हैं, इनको डाल लेंगे। अब डाल रही हूँ मैं इसमें नमक, दो चम्मच नमक लिया है मैंने, क्योंकि हम पानी निकाल लेंगे इसमें से, तो नमक ज़्यादा ही डालना है। हिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे इसको। अब इधर राइस बॉईल होते हैं तब तक इधर मसाला कर लेते हैं। तो कढ़ाई रखी है मैंने, गैस ऑन किया है, ये नॉन स्टिक कढ़ाई है। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज को हमें एकदम ब्राउन करना है, बिल्कुल क्रंची करना है। इनको भून लेंगे और एकदम से अच्छा से ब्राउन कलर आने देंगे इसका।
ये ब्राउन हो गए हैं प्याज, इनको निकाल लेंगे हम। अब डालेंगे दूसरी सब्जियाँ, गोभी, बीन्स, गाजर। मेरे पास जो सब्जियाँ थी मैंने वही लिए। आप जो पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं, शिमला मिर्ची वगैरह जो भी सब्जियाँ आप पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। मेरे पास जो तो अवेलेबल थी वो मैंने डाली है। राइस हो गया है, सब्जियाँ भुन रही है, तब तक ये राइस को हम निकालेंगे, इस छन्नी में निकालेंगे हम इसको और इसके ऊपर हम ठंडा पानी चला देंगे। ये मैंने छन्नी में निकाले राइस और इसके ऊपर ठंडा पानी चला दिया तो ये बिखरे बिखरेंगे। और राइस को ज़्यादा नहीं पकाना है, एटी परसेंट जितना ही पकाना है, क्योंकि ये अभी इसमें दोबारा पकेंगे। अब ये सब्जियाँ भी हमारी हो गई को। ये मैंने दही लिया है इसमें तीन चार चम्मच जितना, इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्ची, ये तीखी नहीं है, काश्मीरी लाल मिर्ची है। अब ये सब्जियाँ भुन चुकी हैं, इनको निकाल लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच गरम मसाला, हल्दी पाउडर। अब इसको सबको मिक्स कर लेंगे दही के साथ। अब इसमें मैं डाल रही हूँ पनीर के क्यूब्स। ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, वरना कोई ज़रूरी नहीं है। मेरे पास थे तो घर के बना हुआ पनीर पड़ा था तो मैंने यूज़ कर लिया है। इनको मिक्स कर लेंगे, दही से कोटिंग कर लेंगे पूरी इसकी। अब फिर से गैस ऑन किया है मैंने, ऑयल रखा था अंदर, इसी में मैंने डाला है जीरा नॉर्मल वाला, और ये थोड़ा शाही जीरा डाल रही हूँ मैं, और थोड़ा सा हींग पाउडर, हींग पाउडर डाला है मैंने इसमें। और ये डाल रही हूँ मैं करी पत्ता और दो हरी मिर्ची हैं, तीखी वाली हरी मिर्ची है वो डाली है। अब ये पहले मटर डालेंगे क्योंकि मटर गले हुए नहीं है, पके हुए नहीं हैं। इनको थोड़ा तेल में भून लेंगे। अब डाल देंगे ये मसाला पनीर वाला, पनीर और दही वाला, इसको डाल लेंगे और चला लेंगे अच्छे से। अब इसमें हम डालेंगे नमक, एक चम्मच नमक डाला है मैंने यहाँ पे। अब ये सब्जियाँ डाल देंगे जो हमने फ्राई करके निकाली थी, इसको डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे और इसको ढक के दो तीन मिनट तक पकने देंगे ताकि मटर सॉफ्ट हो जाए। बाकी सब्जियाँ तो सॉफ्ट ही हैं, पक चुकी है, मटर ही बाकी थे तो वो भी सॉफ्ट हो गए। ये देखिए ड्राई हो गया है मसाला हमारा। अब इसमें से आधे से ज़्यादा मसाला हम निकाल लेंगे क्योंकि हमें लेयर करनी है।
अभी नीचे थोड़ा मसाला रहने दिया है। अब थोड़ा राइस मैं इसके ऊपर लेयर कर लूँगी। राइस देखिए कितना खिला खिला बना है, बिखरा बिखरा और बिल्कुल भी टूटा नहीं है। इसकी लेयर कर लेंगे। अब वापस जो सब्ज़ी हमने निकाली थी, प्याज, इसकी लेयर करेंगे। तो पहले मैं प्याज की लेयर कर रही हूँ। अब इसके ऊपर थोड़ा सा राइस डालूँगी। अब फिर से इसके ऊपर सब्जियों की लेयर करूँगी। आधी जितनी सब्ज़ी ले लूँगी मैं इसमें और लेयर कर लूँगी इसमें। थोड़ी सी रहने दूँगी लास्ट में डालने के लिए। अब फिर से राइस की लेयर। अब फिर से प्याज की लेयर और सब्जियों की। लास्ट फाइनल हो गया अभी ये। बाकी बचे हुए राइस सारे मैंने डाल दिए हैं ऊपर। अब इसको ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। इससे एक बार इसको हटा के इसके नीचे मैं रख रही हूँ तवा। सीधी आँच नहीं लगानी है, तवा रख दिया है, इसके ऊपर मैंने इसको रख दिया है। अब पाँच मिनट इसको हमें पकाना है इसी तरीके से। अब गैस कर देंगे ऑफ। बिरयानी हमारी रेडी है। इसको मिक्स कर लेंगे अभी। बिल्कुल हल्के हाथ से मिक्स करेंगे, ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से नहीं करेंगे वरना राइस टूटता है फिर। हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे इसके ऊपर थोड़ा हरा धनिया। मिक्स कर लेंगे इसको भी। ये हमारी बिरयानी की डिश लग चुकी है। बूंदी का रायता और बिरयानी रेडी है। आइए खाइए। और मेरा ये व्लॉग पसंद आया हो और ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.